नमश्कार स्वागत है आपका डॉक्टर साहिब में और मैं हूँ आपकी साथ सौमयराठी आज के एपिसोड में हम यह जानने वाले हैं कि यह कौन सी स्किन कंडिशन होती है जिसमें अचानक से हाथ और पैर में क्राक्स नजर आने लगते हैं और साथी साथ कभी उन क्राक से खून भी आने लगता है यह कितना गंभीर हो सकता है और इलाज किस तरीके से किया जाना चाहिए और यह सारी चीज़े समझाने के लिए इस वक्त मेरे साथ बैठे हैं डॉक्टर सुधांचु सिंग जो कि बिहार की सबसे जाने माने स्किन डॉक्टियों में से एक है सबसे पहले डॉक्टर साब नमश्कार बहुत-बहुत स्वागत है आपका डॉक्टर साब अक्सर यह देखा घया है एक इसकिन कंडिशन है जुसमें हाथ और पैर में दरारी जैसी निजर आने लगती है वAy вд. डोक्टियों चाहिए नर्मल हो दोनों तरह के होते और जो प्रोफेस्चनल मज़़ूर लिवर कलाद्स के हैं हमेसर के स्किन के एक्लिमेटाइज़ ठोकर के ठिक हो जाते हैं, जो हाट वर्क करते हैं हाथ से उनके हाथ के स्किन भी ठिक हो जाते हैं, तो वो ऐसे इस कंडिशन में वो बिलकुल ठिक ड्राइ हो जाता है, ड्राइ होने के कारणी, इसकी अगर सॉफ्ट रहेगा तो यू कैन मूव इट, बट बहुत से जो फीमेल्स होती हैं, जो हाउस होल्ड वर्क करती हैं, उनको डिटरजेंट छुना, कुछ सबजियां काटना, कुछ चीज से भी अलर्जी होगी, तो बार बार अलर्जी होने कारण इसकी बिलकुल ड्राइ पैच और क्रेक्स होने लग जाते हैं, काफी इचिंग होती है उसमें, जबकि नॉर्मल इसकी जो क्रेक होता है, उसमें इचिंग नहीं होती है, सिंप्ली क्रेक्स और पैन होते हैं, लेकिन जब अलर्जी होती है, तो इसमें इचिंग भी होते हैं, स्केल्स भी होते हैं, ड्राइनेस भी होते हैं, और क्रेक्स भी होते हैं, तो य third condition है psoriasis, यह एक ऐसा condition है जो autoimmune disease है, इसमें immune system में change आया है जिसके कारण जो skin's के conditions हैं वो thickness बढ़ जाते हैं, तो palms and soles के जब thickness बढ़ जाएंगे तो वैसे भी dry हो करके cracks होने लगेंगे यह पामो प्रांटर psoriasis एक condition है जिसका के treatment करना है, यह lifelong इसका treatment करना पड़ता है जो प्रांग नहीं करेगा जी डॉक्टर साब में चीज जाना चाहूंगी कि यह जो condition है क्या वो सिर्फ एक उम्रदराज रोगों में होती है या फिर बच्चों में भी देखी जा सकती है कि जो प्रफेशनली जो काम कर रहे हैं जैसे बच्चे भी अगर कोई हाड़ वर कर हैं इसकिन हाड़ वर के कारण जो है बहुत ज्यादा थिक हो जाता है तो उनको बच्चपन से भी आ सकता है कभी कभी आप हैर्ड़ेटी भी देखेंगे कि परिवार के सारे लोगों के पैर क्रैक्स है बच्चपन से ही कुछ एक कंडिशन है जो कि एक थियोसिस कहते हैं जो तो फिर क्यों आ रहा है तो फिर क्यों आ रहा है ब्लड वहां से डॉक्टर से मुलाकात करने के बारे में लोगों को कब सोचना चाहिए जब भी कंडिशन्स ऐसा हो जा जिसमें कि आप नौमली काम नहीं कर पा रहे हैं तो यूशुड लुक आफ्टर दॉक्टर से मिलना च घर में आप जब भी काम करने के बाद लॉटने हैं अगर सुसुम पानी से थोड़ा पैर को गुनगुना पानी से ठीक से साफ करके अगर ऑलिव या नारियल तेल या कोई भी मिनरन वायल लगा लेते हैं तो इसकिन थोड़ा बहुत सौफ्ट हो जाता है सौफ्ट होने से क् की टेंडेंसी कम हो जाएगी सेक्ट है अलर्जी में फइंड आउट कर लीजिये किन चीजों से आपको प्राब्ल्म हो राए है अगर डिटर्जन तो अगर तो तो जो है वो उसलिक होता है कि आप उसको देख लिए कि हाँ टेजर्जन से होता है तो अशको एवाइड तो यह रियक्शन नहीं होगा और सोरियसिस में प्रॉपर ट्रीटमेंट से ही उसो कंट्रोल किया जा सकता है डॉक्टर साब जेनरली जो क्राग्ड हील्स की प्रॉब्लम होती है तो मैं यह चीज जानना चाहूंगी कि मारकेट में काफी सारी क्रीम जाती हैं जो इस चीज के लिए स्पेशलाइज करती हैं तो वो ट्रीटमेंट टेम्टरिली सही होता है उसमें से कुछ क्रीम है जिसमें के Salicylic Acid होते हैं वो रियली में हल्प करती है यूरिया और Salicylic Acid क्रीम वो लगाया जा सकता है वाश करके रोज सुबा और शाम और सौक्स और सूज रियली में पहने से थोड़ा सा वो सॉफ्ट रहेगा तो क्रैक्स कम होंगे उमीद करती हूँ कि डॉक्टर साहब ने जो बाते बताए हैं आपने उनी ठीक तरीके से सुना और समझा होगा इसे के साथ बहुत जल्द मलाकात होगी डॉक्टर साहब के अगले एपिसोड में तब तक के लिए अगर वीडियो को फेस्बुक पर देख रहे हैं तो पेच को सब्सक्राइब करें कमेंट सेक्षन या मील बॉक्स के माद्यम से आप बता सकते हैं कि डॉक्टर साहब से आपके क्या सवाल है धन्यवाद